दोस्तों, स्वागत है आपका EAMCLIX ऑनलाइन पोर्टल में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि आरआरबी का जो एग्जाम चल रहा है उसमें कंप्यूटर से दो तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इनमें से पहले टाइप का जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो पूछा जा रहा है फुल फॉर्म से, और दूसरे टाइप के जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनमें पूछा जा रहा है कि बताइए इनमें से कौन सा इनपुट आउटपुट सिस्टम है और इनमें से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कौन सा वायरस नहीं है। तो उन दूसरे तरीके के क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में। फिलहाल इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं कंप्यूटर के टॉप 75 प्लस फुल फॉर्म, जिनसे बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि इनसे आपको एक क्वेश्चन परीक्षा में देखने को मिल ही जाएगा। तो देखते हैं हम लोग जल्दी से इनके बारे में। इनमें से पहला है हमारा यूआरएल। इसका फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये आपका ऐसा फुल फॉर्म है जो आपकी लगभग हर शिफ्ट में एक शिफ्ट छोड़ के पूछा जा रहा है डेली डेली। तो इसको तो आप बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी से मिलता जुलता एक और है यूआरआई। इसमें लोकेटर की जगह आइडेंटिफायर का यूज होता है, तो इसका फुल फॉर्म हो जाता है यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर। अगला है आपका यूएसबी। तो इसका फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। ये जो क्वेश्चन है आपका एसएससी के पिछले जितने भी एग्जाम्स हुए उनमें पूछा गया, चाहे वो आपका दिल्ली पुलिस का हो, सीपीओ या स्टेनोग्राफर, लगभग हर पेपर में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी चांसेस है क्वेश्चन आने के। नेक्स्ट है हमारा एचटीएमएल। तो इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, और अगर इसमें डी जोड़ दिया जाए तो हो जाता है dynamic hyper text markup language. Next है हमारा एचटीटीपी। इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ये वाला क्वेश्चन भी रेलवे में बहुत रिपीट हुआ है। और अगर इसी में हम एस जोड़ दें एचटीटीपी में तो ये हो जाता है hyper text transfer protocol secure. Next है हमारा एएलयू। इसका फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। तो कंप्यूटर जितनी भी गणनाएं करता है, जोड़ घटाना गुणा भाग, वो कंप्यूटर के इसी पार्ट में होती हैं। अर्थमेटिकल जितनी भी प्रोसेस होती हैं वो अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट में होती हैं। नेक्स्ट है एल्गोल। एल्गोल का फुल फॉर्म होता है एल्गोरिथमिक लैंग्वेज। नेक्स्ट है सीपीयू। इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। और अभी हाल में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था आरआरबी में कि कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है, तो वो भी कहा जाता है सीपीयू को। नेक्स्ट है हमारा यूपीएस। इसका फुल फॉर्म होता है अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, यानी कि जो पावर सप्लाई है वो अनइंटरप्टेड रहे, इसके लिए यूज किया जाता है यूपीएस का। ये लाइट जाने के बाद भी 15 से 20 मिनट तक बिजली प्रोवाइड करता रहता है, जिससे आप कंप्यूटर पर जो भी काम कर रहे हैं वो अचानक बंद हो जाने के कारण आपकी मेहनत बर्बाद ना हो जाए। इसी से मिलता जुलता एक और है, वो होता है पीएसयू। इसका फुल फॉर्म होता है पावर सप्लाई यूनिट, तो इसको आप याद रखिए। नेक्स्ट है एलईडी। इसका फुल फॉर्म होता है लाइट एमिटिंग डायोड। और एलसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Liquid crystal display. Next है हमारा रैम से रिलेटेड। तो परीक्षा में रैम और रोम से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उन सबको हम अच्छे से देख लेते हैं यहाँ पर।
तो इनमें पहला है हमारा रैम का full form. तो रैम का full form होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और अगर इसमें एसडी जोड़ दिया जाए तो ये हो जाता है synchronous dynamic random access memory. और अगर इसमें एनवी जोड़ दिया जाए तो ये हो जाता है non volatile random access memory. Same इसी तरीके से रोम के साथ भी होता है। रोम का full form होता है रीड ओनली मेमोरी। ये भी आपकी दो तरीके की होती है, ईपी रोम और ईईपी रोम। ईपी रोम का full form होता है erasable and programmable read only memory. और अगर दो बार ई जुड़ जाए, यानी कि एक और एक्स्ट्रा ई जुड़ गया, तो इसका मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिकली इरेजेबल, और बाकी सब आपका वही है, electronically erasable programmable read only memory. Next आपके परीक्षा में ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जितने भी सिंपल सिंपल क्वेश्चन हैं जिनके आने की संभावना ज़्यादा है उनको भी देख लेते हैं हम यहाँ पर। इनमें से आपका पहला है आईपी। आईपी का full form क्या होता है? Internet protocol. नेक्स्ट है एफटीपी। एफटीपी का full form होता है फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो टीपी का full form होता है ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल और एफटीपी का full form होता है फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। इसी तरीके से हम देखें एसएमटीपी का क्या होगा, तो एसएमटीपी का होगा सिंपल मेल और ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। और अगर एसएफटीपी हो तो सिंपल फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। कभी-कभी इसमें सिंपल की जगह सिक्योर फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का भी यूज किया जाता है, लेकिन आप इसको छोड़िए, केवल इतना ही याद रखिए कि इसका full form होता है simple file transfer protocol. Next है हमारा डीएपी। इसका full form होता है डायरेक्ट एक्सेस प्रोटोकॉल। डब्ल्यूएपी का full form होता है वायरलेस एक्सेस प्रोटोकॉल। आईएमएपी का full form होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। तो वीडियो को पॉज करके आप इसको अच्छे से याद भी कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। वैसे इसका जो पीडीएफ है वो तो मैं अवेलेबल करा ही दूंगा। इस सब में आप देखिए यहाँ पर है एपी, इसमें भी है एपी, इसमें भी है एपी। एपी से तो आप समझ रहे होंगे एक्सेस प्रोटोकॉल। बाकी आपको ये याद करना है केवल D for direct, W for wireless and I M for internet message protocol. तो इसको आप ऐसे अच्छे से याद रख सकते हैं। एक और है हमारा पीपीपी। इसका full form होता है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल। ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाला नहीं है, कंप्यूटर में इसका होता है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल। अब देखते हैं हम कंप्यूटर के कुछ ज़्यादा full form को, मतलब ज़्यादा टाइप के क्वेश्चन होते हैं ये। अगर इनके बारे में हमें नहीं पता है तो हम इनमें कोई भी गैस वर्क नहीं कर सकते हैं, मतलब तुक्का नहीं लगा सकते इनमें। अगर इनमें तुक्का लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं गलत होने के, तो इनको आप अच्छे से याद करिए। देखते हैं एक एक करके, ज़्यादा नहीं है, सात आठ ही हैं। इनमें से पहला है हमारा एनिएक। एनिएक आपका पहला मॉडर्न कंप्यूटर था। इसका full form होता है electronic numerical integrator and computer. अगला है हमारा ए एस सी आई आई। तो ये जो क्वेश्चन है full form से वो आपसे लगभग हर परीक्षा में पूछा जाता है, यहाँ तक कि लेखपाल मंडी परिषद के पेपर में भी आपका ये पूछा नहीं छोड़ता है ये वाला क्वेश्चन, वहाँ भी आपको रखा हुआ मिल जाएगा। इसका full form होता है American standard code for information interchange. तो उसको आप अच्छे से याद रखिए।
नेक्स्ट है हमारा आरपानेट। इसका full form होता है advance research project agency network. और इसी तरीके से एक और है कोबोल। इसका full form होता है common business oriented language, common business oriented language. Next है हमारा फोरट्रॉन। फोरट्रॉन का होता है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। और एक और है, सिंपल है काफ़ी, बी ए एल। इसका full form होता है बेसिक असेंबली लैंग्वेज। और एस क्यू एल, इसका full form होता है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। ये दोनों भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा लैन वैन से भी क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है एरिया नेटवर्क से, तो उनको भी हम अच्छे से देख लेते हैं। इनमें से लैन का full form होता है लोकल एरिया नेटवर्क, और इसी में डब्ल्यू जुड़ जाए तो वो हो जाता है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। और वैन का full form होता है वाइड एरिया नेटवर्क, और अगर उसमें डब्ल्यू जोड़ दिया जाए तो वो हो जाता है wireless wide area network. Next है हमारा मैन, इसका full form होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। और पेन का full form क्या होता है? पर्सनल एरिया नेटवर्क। और VPN virtual private network, VLAN का वर्चुअल लोकल एरिया नेटवर्क। वैसे इनके बारे में एक्सप्लेनेशन करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बहुत सिंपल है ये सारे। जैसे कि लोकल एरिया नेटवर्क जो होता है वो एक छोटे से एरिया में ही चलता है। वाइड एरिया नेटवर्क इसकी रेंज थोड़े से बड़े एरिया में होती है। मेट्रोपॉलिटन पूरे शहर भर में इसकी रेंज होती है। और पर्सनल एरिया नेटवर्क केवल एक व्यक्ति इसको यूज करता है। और वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क इसको भी एक व्यक्ति यूज करता है, लेकिन वो व्यक्ति अपने नेटवर्क में क्या चला रहा है इसकी जानकारी हम सब नहीं रख सकते हैं वीपीएन के थ्रू। और सेम ये भी है, वीलैन का मतलब होता है virtual local area network. Next अब हम कुछ बचे हुए फुटकर फुटकर फुल फॉर्म्स को देखते हैं जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं। इनमें से पहला हमारा है डॉस। इसका full form होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर इसमें एम एस जोड़ दिया जाए तो ये हो जाता है माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। आप लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि एम एस का क्या मतलब होगा, तो एम एस का मतलब होता है माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया हुआ डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट है एच डी डी, इसका full form होता है हार्ड डिस्क ड्राइव। और एफ डी डी का full form होता है फ्लॉपी डिस्क ड्राइव। नेक्स्ट है वी जी ए, इसका full form होता है वीडियो ग्राफिक्स अरे। और डी पी आई का full form होता है डॉट्स पर इंच। पी पी आई का full form होता है पिक्सल पर इंच। ये दोनों पिक्चर की क्वालिटी मापने के लिए यूज किए जाते हैं कि एक इंच में फ़ोटो में कितने डॉट्स हैं और एक इंच में फ़ोटो में कितने पिक्सल हैं। ये दोनों अलग अलग यूनिट हैं। नेक्स्ट है हमारा डी बी एम एस, इसका full form होता है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। और बी आई ओ एस का full form क्या होता है? Basic input output system. Next है हमारा जी एस एम, इसका full form होता है global system for mobile communication. आप जो सिम यूज करते हैं वो जी एस एम सिम ही होती है, यानी कि आप कोई भी सिम किसी भी मोबाइल में लगा सकते हैं। जबकि पहले जो सी डी एम ए मोबाइल आता था उसके साथ जो सिम दी जाती थी वो केवल उसी मोबाइल में काम करती थी। इसका full form होता है code division multiple access. Next है हमारा D N S, domain name system. आप जो देखते हैं dot com, dot G O V, dot in, वो सब होते हैं डोमेन, तो उसी से बना हुआ है D N S, domain name system.
नेक्स्ट है हमारा आईबीएम, इसका full form होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। ये एक कंपनी है जो कंप्यूटर वगैरह बनाती है। उसके बाद है हमारा फैक्स, इसका full form होता है फॉर अवे जीरोक्स। अगर हमें जो जीरोक्स है अपनी वो बहुत दूर बैठे किसी व्यक्ति के पास भेजना है तो इसका यूज किया जाता है फैक्स का। उसके बाद है हमारा सीसी, इसका full form होता है कार्बन कॉपी। एक और होता है बीसीसी, उसका full form होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। नेक्स्ट है आई ऑब्लिक ओ, इसका full form होता है इनपुट आउटपुट। उसके बाद एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है आपसे, जी यू आई का full form क्या है? इसका full form होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। और सी जी आई का full form क्या होता है? कॉमन गेटवे इंटरफेस। और ऐसा ही एक होता है ए पी आई, इसका full form क्या होता है? एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए, थोड़ा थोड़ा इनमें अंतर है। उसके बाद हमारा नंबर आता है ब्लॉग, इसका full form होता है वेबलॉग। इसमें हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है बी और इसका full form शुरू हो रहा है डब्ल्यू से। तो जितने भी ब्लॉग होते हैं कंप्यूटर पे जिसमें हम लोग मटेरियल ढूंढते हैं वो होते हैं वेबलॉग, यानी कि वेबसाइट्स। नेक्स्ट है हमारा वाईफाई, इसका full form होता है वायरलेस फाइडेलिटी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, तो बहुत सिंपल है, इसका full form होता है वर्ल्ड वाइड वेब। नेक्स्ट है हमारा आई एस पी, इसका full form होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। उसके बाद है ओ एस एस, इसका full form होता है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है हमारा इमेज का फॉर्मेट होता है, जो कंप्यूटर में हम लोग इमेज लेते हैं वो जे पी ई जी में स्टोर होती है। इसका full form होता है ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। अगला है हमारा जी आई एफ, इसका full form होता है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। आपने देखा होगा कभी-कभी आपका जो व्हाट्सएप ग्रुप होता है उसमें गुड मॉर्निंग और गुड नाइट के जो मैसेज आते हैं वो बार-बार वही रिपीट होकर चलते रहते हैं। छोटा सा शॉर्ट मैसेज होता है दो तीन सेकंड का, उसमें कोई फूल वगैरह होता है वो बार-बार खिलता रहता है, उसमें गुड मॉर्निंग बीच-बीच में लिख के आता है, तो वो सेम वैसा ही चलता रहता है। तो वो आपकी जो इमेज होती है वो होती है गिफ इमेज, यानी कि जी आई एफ इमेज. उसमें जो ग्राफिक्स होते हैं वो बार-बार इंटरचेंज होते रहते हैं, इससे हमें लगता है कि वो छोटा सा वीडियो है, लेकिन वो वीडियो नहीं होता है, वो भी एक टाइप की इमेज होती है। इसका full form होता है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। नेक्स्ट है हमारा जी पी आर एस। तो जो हम नेट चलाते थे पहले वो जी पी आर एस होता था, थ्री जी फोर जी के आने से पहले। जी पी आर एस का full form होता है general packet radio service. Next है हमारा सिम का full form, काफ़ी सिंपल है, सब्सक्राइबर आइडेंटिफिकेशन मॉड्यूल इसका full form होता है। नेक्स्ट है हमारा सीडी का full form. सीडी का full form होता है कॉम्पैक्ट डिस्क और डीवीडी का full form होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। और इन दोनों में अगर कोई शब्द जोड़ दिया जाए, जैसे कि सीडी में आर जोड़ दिया जाए तो वो हो जाता है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। सेम यही बात आपकी डीवीडी में भी यूज होती है, डीवीडी में आर जोड़ दिया जाए तो वो हो जाता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क रिकॉर्डेबल, और अगर आर डब्ल्यू जोड़ दिया जाए तो वो हो जाता है रीराइटेबल। सेम यही बात आपकी सीडी में भी लागू होती है।
एक और आपका है एम आई सी आर, इसका फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन, और ओ एम आर, इसका फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। जो पहले ओ एम आर सीट वगैरह जिसमें हम एग्जाम देते थे वो हम लोग ओ एम आर भरते थे पेंसिल से, जिसको कंप्यूटर पढ़ के हमें नंबर देता था कि आपके एग्जाम में कितने नंबर आए हैं। अब तो ऑनलाइन सिस्टम हो गया तो इसका यूज कम ही होता है अब। तो फ्रेंड्स इस तरीके से देखिए हमने 75 प्लस इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करिए। आपके लाइक और शेयर से हमें और भी अच्छा कंटेंट बनाने का मोटिवेशन मिलता है। और भी कंप्यूटर के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो भी मैं आपके लिए जल्दी ही लेकर आऊँगा चैनल पर। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।